हेलो फ्रेंड, जोहार, आप सभी का aapkistudy में स्वागत है। चलिए आज हम लोग khortha भाषा के अंतर्गत में aankhik geet kavita sangrah पढ़ रहे थे, ठीक है, जो कि khortha kavita sangrah है, जिसके कवि कौन थे? श्रीनिवास पानुरी जी, ठीक है। उसका जो अगला कविता है वो आज हम लोग पढ़ेंगे, जिसका नाम है tor eyaad maten। इसके पहले हमने छह कविताओं को पढ़ लिया है, जो लोग नहीं देखे होंगे वो जा करके aapkistudy के प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए इस कविता का हम लोग पढ़ते हैं। तोर याद मात्र मतलब याद का मतलब होता है याद, है ना, और मात्र का मतलब होता है ये जैसे मात्र, कि तोर याद मात्र से। यह जो कविता है यह विरह प्रधान, यह कविता एक विरह प्रधान श्रृंगारिक भाविक कविता है, जिसमें जो प्रेमिका है यानी प्रेमी जो है वो अपने प्रेमिका के बारे में, यानी अपने जो नायक है वो अपना नायिका के बारे में उसका गुणगान बताता है कि कैसे उसका बस याद से ही, ठीक है, कि उसको जब याद करता है, उसकी जब याद आती है, यानी प्रेमिका के जब जब उसको याद आता है तो उसको याद मात्र से ही, ठीक है, सब कुछ अनुकूल होने लगती है, सब कुछ अनुकूल होने लगती है। बंसी में, ठीक है, उसका गान आने लगता है, बादल जो है बरसने लगती है, नदियां में उफान आने लगता है, इस तरह से सब कुछ उसके अनुकूल होने लगता है। कब, किसका? तो बस अपनी वो प्रेमिका का जब वो याद करता है, यानी वो प्रेमिका से ज़्यादा प्यार करता है, गहरा प्यार था, और उस प्यार को याद जब जब उसको आता है तब बताया। यानी इस तरह से समझ सकते हैं कि जैसे एक गर्लफ्रेंड है, ठीक है, और उसको बहुत, उसका जो प्रेमी है बहुत प्यार करता है, तो जब उसको याद आता है, जब वो उससे दूर चली जाती है, तो उसका जब जब याद आता है तो उसका मन जो क्या होता है, खिल होता है, उसका मन जो है दिल गार्डन गार्डन हो जाता है। तो इस भाव का ये कविता है। तो चलिए इस कविता को हम लोग पूरा पढ़ेंगे, समझेंगे और अंत में इससे कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट mcq questions है उसको भी हम लोग जानेंगे। आप लोग अंत तक बने रहें और इस वीडियो को देखें। तो देखिए कविता में है कि तोर याद मात्र से, है ना, याद मात्र का मतलब क्या होता है, मात्र से, है ना, कि जब तुम्हारी याद आती है, तुम्हारे जब जब याद हमें आती है तो तुम्हारे याद मात्र से सब कुछ क्या होता है, अनुकूल होने लगती है, है ना, अनुकूल होने लगती है। कि बंसी में क्या होता है कि जो आ, उसमें गान आने लगता है, उसमें राग आने लगता है, है ना। तो चलिए कविता पढ़ते हैं। बोलता है तोर याद मात्र से बंसी फूटे गान, ठीक है, कि जो बंसी, बंसी का मतलब क्या होता है, ठीक है, बांसी, यानी इसका मतलब होता है बंसी, यानी बांसुरी। बांसुरी में क्या होता है, उसमें संगीत आने लगता है, संगीत फूटने लगता है, उसमें गान आने लगता है, उसमें राग आने लगता है। कनकन में प्राण जागे, और जो सारे जो जगह है कनकन में सब में क्या चीज, प्राण फूटने लगता है, ठीक है, सभी चीजों में जीव सजीव होने लगती है। नदी आवे वान, नदी वान का मतलब होता है उफान, धारा, कि नदी में जो क्या है उफान आने लगता है, नदी में बाढ़ आने लगती है, ठीक है, नदी में, ठीक है, नदी का पानी जो क्या होता है बढ़ने लगती है। कब? जब जब तुम्हारी याद आती है। किसकी याद? तो जो प्रेमी है वो अपनी प्रेमिका के बारे में बता रहा है, यानी नायक जो है अपनी नायिका के बारे में बता रहा है कि जब जब तुम्हारी याद, क्योंकि उससे क्या था, उसका ज्यादा लगाव था, ज्यादा प्यार था, उस प्यार को जब जब वो याद करता है, उस पल को जो उसके साथ बिताया गया समय था, उसको जब जब वो याद करता है तब तक उसको, है ना, दिल क्या होने लगता है, गार्डन गार्डन होने लगता है, मतलब उसका जो अनुभव होता है वो आनंद के उफान पर होता है। तो उसी के बारे में यहाँ पे कवि जी ने बताने का प्रयास किए हैं।
कि ठीक है कि कण कण में प्राण जागने लगती है, नदियां में उफान आने लगती है, ठीक है, धारा बहने लगती है। आगे बताते हैं वो कि बिन मेघे अमृत बरसे, ठीक है, आंखी फूले फूल चंदन शीतल हवा बहे नतुन जीवन दान। कि बिन मेघे अमृत बरसे यानी कि बिना बादल के जो है क्या चाहिए, वर्षा होने लगती है, पानी बरसने लगती है, ठीक है। आंखें फूले फूल मतलब आंख जो है खुशी के मारे क्या था, फूल समा जाना होता है, मतलब आंखें जो बोलता है खुशी कर फूल फूटे लागल है, यानी कि खुशी का पूरा अनुभव होने लगता है, आनंद का माहौल होने लगता है। और इसके कारण से क्या ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगती है, चंदन शीतल हवा बहे यानी ठंडी ठंडी हवाएं बहने लगती है और चंदन के गंध से पूरा भरल शीतल हवा बहने लगती है, जिससे जीवन में क्या नई है ना, जीवन में नई जान आ जाती है, जिंदगी नई लगने लगती है। किसको? तो प्रेमी को लगने लगती है। किसके बारे में? जब जब वो प्रेमिका को याद करता है। तो वही बोला कि जब है ना, जब जब तोर याद आवे उससे सारा कुछ ये अनुकूल होने लगती है। आगे बोलते हैं कवि कि नील आकाश से उड़े खातिर पागल होवे मन, आनंद सागर हुबडूब सरग छुए तन। बोलता है कि नील आकाश में उड़ने खातिर मन करने लगता है, हमारा मन जो है पागल होने लगता है। जैसे जो पंछियां होती हैं, चिड़िया होती है, वो क्या होता है, नीले आकाश में, नीले अंबर में क्या होता है, वो लोग उड़ती है, स्वच्छंद उड़ती है, फ्री उड़ती है, ठीक है, किसी से कोई रोक टोक नहीं होता है, कोई उसको दबाव डालने वाला नहीं होता है। तो वही बोलता है कि तुम्हारा याद मात्र से हमारा जो मन है ना, वो पंछियों के समान क्या उड़ने लगता है हमारा, हम्म, नील आकाश में उड़े खातिर, मतलब नीले अंबर में, है ना, वही बोला कि उस तरह से हमारा मन क्या होने लगता है, पागल होने लगता है। किसके? तो वो बोलता है कि तुम्हारे प्यार में, तुम्हारे याद में, ठीक है, जो तुम्हारे साथ समय बिताया गया उस अनुभूति के कारण आनंद के सागर में उबडुब होने लगता है कि हमारा जो मन है, ठीक है, वो जो बीता हुआ समय था, तुम्हारा जब जब याद आता है तो हमारा जो मन है वो आनंद के सागर में क्या होने लगता है, तो उबडुब होने लगता है, ठीक है, मतलब हमारे हिलोरे मारने लगती है। वही बोलता है कि आनंद के सागर में हुबडुब, और इसके कारण से क्या होने लगता है कि सरग छुए तन, सरग का मतलब होता है स्वर्ग, कि हमारा जो तन है ना वो क्या स्वर्ग को छूने के मन करने लगता है। जैसे सबका इच्छा होता है कि स्वर्ग में क्या हो जाए, तो उसी तरह से इसका जो मन है वो स्वर्ग को छूने का मन करने लगता है। आगे बताते हैं वो कि फूटे आंखी प्रेम धार, धरती नाम नाम है आसमान, तोर यादे मात्र बांसी फूटे गान। कि बोलता है कि आंख की फूटे आंखी प्रेम धार, इसका मतलब हो गया कि आंखों से प्रेम की धारा बहने लगती है। आंखों से क्या होता है, प्रेम की धारा बहने लगती है। और लगता है जैसे कि आसमान से क्या है, आसमान से जो है, जो आसमान जो है वो क्या धरती पर आ जाएगा, ऐसा लगने लगता है कि आसमान जो है वो धरती पर आ जाएगा। भाई बोला धरती नाम है आसमान, कि आसमान जो है धरती पर आ जाएगा।
कब? तो बस तुम्हारी याद मात्र से, कि जब तुम्हारी याद आती है तब सब कुछ क्या होने लगती है, अनुकूल होने लगती है। और बांसुरी फूटे गान, या तो जो बांसुरी है, ठीक है, बंसी है, उसमें क्या होता है, बांसुरी जो संगीतमय हो जाता है, उसमें गान अपने आप फूटने लगती है, उसमें म्यूजिक अपने आप फूटने लगता है, राग जो है अपने आप सब कुछ होने लगता है। कब? जब तुम्हारी याद आती है। वही बोला कि जब तो याद मात्र से, कि जब तुम्हारी याद आती है तो सब कुछ क्या होने लगता है, अनुकूल होने लगता है। तो यह जो कविता था एक विरह प्रधान है, जिसमें जो प्रेमी है वो अपनी प्रेमिका से अलग हो चुका है, ठीक है, जो पहले एक साथ रहा करते थे उसके साथ समय बिताया गया था, तो उसका जो यादें जुड़ी हुई थी, याद पल जो जुड़ा हुआ था, उसको जब याद करते हैं वो प्रेमी, ठीक है, तब बताता है कि ऐसे ऐसे होता है, ठीक है। तो ये इस कविता था, जिसका याद रखना है कि श्रृंगारी भाविक कविता है जिसमें प्रेमिका का वर्णन किया गया है, ठीक है, उसका याद के बारे में। चलिए अब इससे आगे कुछ हम लोग mcq क्वेश्चंस को हम लोग जानेंगे। तो देखिए इसका जो पहला है ना क्वेश्चन है कि तोर याद मात्र से, तो तोर याद मात्र कौन भाविक कविता है? तो ये कैसा कविता है? तो एक श्रृंगार भाविक कविता है ना, जिसमें देखिए श्रृंगार भाविक कविता है, जिसमें जिसमें प्रेम छलकता है। किसके प्रति? तो जो प्रेमी है, जो नायक है, वो अपनी नायिका के प्रति, यानी अपनी प्रेमिका के प्रति, हम ये जो बोल सकते हैं कि अपने गर्लफ्रेंड के प्रति उसका क्या ज्यादा आकर्षण रहता था, जिसके कारण से बोलता है कि जब तुम्हारी याद आती है तो सब कुछ क्या होने लगती है, अनुकूल हो जाता है। हमारा जो मन है वो क्या होता है, आनंद से दिल गार्डन गार्डन होने लगता है, इस तरह से मतलब आनंद का अनुभव होने लगता है। तो याद रखना ये। अगला क्वेश्चन है कि तोर याद मात्र कविता के कवि के हत, तो इसके कवि कौन है? तो श्रीनिवास पांडु जी है, ठीक है। श्रीनिवास पांडु जी के बारे में जान लीजिए कि इनका जो है ना जन्म कब हुआ था, 25 दिसंबर 1920 को बरवाअड्डा धनबाद में हुआ था। इनके पिताजी का नाम था शालिग्राम पांडु जी, माता की जी का नाम था दुखनी देवी, पत्नी का नाम था है ना मूर्ति देवी। इनके बेटे थे कौन? श्री अर्जुन पांडुरी, जो कि आँखी गीत कविता को है ना छपवाने में इनका योगदान रहा था, है ना, वो अपन बात लिखे थे इस कविता में, तो ये याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है कि तोर याद मात्र कविता कौन किताबें शामिल है, है ना, ये जो कविता है वो कौन कविता में सम्मिलित है, कविता संग्रह में सम्मिलित है, कौन है? तो आँखिक गीत, जिसका मतलब होता है आंखों के गीत, यानी मन के भाव को, मन के है ना भाव को आंखों के द्वारा क्या करना, प्रकट करना, है ना, आंखों के द्वारा जाहिर करना। तो इसमें तो कुल 72 कविता हैं, जिसमें सारे कविताओं में कवि जी ने, ठीक है, आंखों के माध्यम से कुछ बताने की बात किया है, ठीक है, तो याद रखने हैं आपको, ठीक है, कि आँखिक गीत कविता संग्रह के प्रकाशन कहिया भेल है, ठीक है, तो याद रखना है कि आँखिक गीत का कविता जो है इसका प्रकाशन जो हुआ था वो 2011 में हुआ था, लेकिन इसका जो इस कविता को जो रचना बछर है, यानी कवि जी जो इन्होंने लिखने का जो प्रयास किया था वो 1964 के दरमियान में लिखे थे, ठीक है, लेकिन इसका प्रकाशन जो हुआ था वो 2011 में हुआ था, तो याद रखने हैं आपको।
आँखी गीत कविता संग्रह कै गो कविता है? इसमें कुल कविताओं की संख्या जो है वो 72 गो है, ठीक है, यानी उसमें से 71 कविताएं हैं और एक जो है वो क्षणिका है, और क्षणिकाओं में से कुल क्षणिकाओं की संख्या कितनी है? 11 है, तो ये भी याद रखने हैं। अगला है क्वेश्चन, श्रीनिवास पांडु जी कौन विधा कर रचना नहीं कर ले है ना? पूछा जा रहा है कि जो श्रीनिवास पांडु जी हैं वो कौन विधान की रचना नहीं किए थे। जैसे मैं बोला कि खंड काव्य, ठीक है, नाटक, महाकाव्य या उपन्यास। तो खंड काव्य यानी कविता भी लिखे थे, नाटक भी लिखे थे, ठीक है, उपन्यास भी लिखे थे, लेकिन जो है महाकाव्य, महाकाव्य नहीं लिखे थे वो, ठीक है। महाकाव्य में होता है, प्रबंध काव्य में दो चीज होता है, एक महाकाव्य होता है, एक खंड काव्य होता है, ठीक है, तो वो याद, तो महाकाव्य वो नहीं लिखे थे। अगला क्वेश्चन है, श्रीनिवास पांडु जी का मृत्यु बछर छाटा, यानी मृत्यु बछर कब था? तो मृत्यु बछर इनका होता है 7 अक्टूबर 1986 को, ठीक है, तो ये भी याद रखने हैं। अगला है, तोर याद मात्र है ना यावे से की की होवे लगे, यानी जब इसमें बताया गया है, कवि जी बताते हैं कि जब तुम्हारी याद आती है तो क्या क्या होने लगती है, ठीक है, यानी आ, प्रेमी के नजर से क्या क्या होने लगता है। तो बांसी में मतलब बंसी में क्या होता है, फूटे गान, की जो बांसुरी है तो उसमें गान फूटने लगता है, उसमें संगीतमय होने लगता है अपने आप, ठीक है, उसमें राग फूटने लगता है, कन कन में प्राण जागने लगता है, कि जो सभी चीजों में क्या सजीव होने लगती है ना, कन कन में प्राण जागने लगता है, नदी में वान आने लगता है, नदी में धारा बहने लगती है, नदी में बाढ़ आने लगती है, नदी में उफान आने लगता है, तो ये सारे चीज, तो ये सभी कुछ होने लगता है, तो इसका क्या हो जाएगा, ये सब है। अगला, आँखें गीत काव्य के कौन रूप हक है, ठीक है, आँखें गीत जो काव्य है ये वाला, ठीक है, ये कौन रूप है? तो ऑप्शन में दिया गया प्रबंध काव्य, खंड काव्य, मुक्तक फुटकर काव्य या अद्भुत काव्य। तो ये एक तरीके से क्या है, मुक्तक है ना या फुटकर काव्य है, तो ये भी आपको याद रखने हैं। अगला, आँखें गीत कविता संग्रह के प्रकाशक के हैं, ठीक है, तो ये जो आँखें गीत कविता संग्रह है इसके प्रकाशक कौन है? तो प्रकाशक का नाम है नारायण महतो, ठीक है, याद रखना है। श्री अर्जुन पांडुरी कौन है? तो श्रीनिवास पांडु जी के बेटे हैं, ठीक है, जो कि इस कविता में आपन बात बताए थे, ये भी याद रखना है। श्रीनिवास पांडु जी इस कवि कविता के कौन है? लेखक है, कवि है, तो ये भी याद रखना है। और इसका जो वितरक था, जैसे आंखें गीत वितरक है, तो ये हुआ था झारखंड झरोखा, इसका क्या है? वितरक है, तो ये भी याद रखना है कि झारखंड झरोखा इसका वितरक है, है ना। तो ये यार अगला, खोरठा के वाल्मीकि केकरा कहल गेल है? तो खोरठा के वाल्मीकि किसको कहा गया है? तो श्रीनिवास पांडु जी को कहा गया है, ठीक है। ये बात कौन बताए थे? तो रामदयाल मुंडा जी बताए थे। फिर इनको खोरठा का टैगोर भी कहा जाता था, ये बात कौन बोले थे? तो डॉक्टर चतुर्भुज साहू बोले थे। फिर खोरठा का इनको भीष्म पितामह भी बोला जाता है, ये बात कौन बोले थे? तो विश्वनाथ दसौंधी राज, ठीक है। इन सारे चीजों को हमने इनके जीवनी में, ठीक है, इनका जब कवि परिचय, लेखक परिचय हमने पढ़ा था वहां पे, तो सारे कुछ हमने वहां पे चर्चा किया है, उसके बारे में हमने पढ़ा है। जो लोग नहीं देखे होंगे इनके बारे में तो वहां पे जाकर देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपको वहां पे मिल सकते हैं, ठीक है। तो ये था।
तो खोरठा के वाल्मीकि केकरा कहल जा है? तो श्रीनिवास पांडु जी को, तो याद रखना है। अगला, खोरठा छायावादी भाव कविता श्रीनिवास पांडु कौन किताब ले रखल है? ठीक है, तो छायावाद ना भाव के कौन कविता है? तो आँखी गीत। आँखी गीत जो कविता है, संग्रह है, ये छायावाद है। छायावाद का मतलब होता है कि जिसमें कवि जो है अलग अलग चीजों के बारे में वर्णन करते हैं। जैसे श्रृंगार भाव यहाँ पे है, वो है, कभी स्त्री का वर्णन करने लगते हैं, कभी प्रकृति का वर्णन करने लगते हैं, कभी नदी नाला का वर्णन करने लगते हैं, कभी पहाड़ों का वर्णन करने लगते हैं, है ना। इस तरह से अलग अलग चीजों के जब बारे में वर्णन करते हैं तो उस टाइप की कविता को हम लोग कहते हैं छायावाद। तो जो श्रीनिवास पांडु जी थे वो एक प्रकार के छायावाद कवि थे। तो कौन सा कविता में था ये? आँखिक गीत कविता संग्रह में सम्मिलित था। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये ना कविता अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको ये कविता कैसा लगा। धन्यवाद।